आध्यात्म विज्ञाव आध्यान सत्संकेंद्र शुद्ध रूप से एक धार्मिक संस्था है। ये संस्था भारतिय योगदर्शन में वर्नित कश्मीरी शैव सिध्धान्त को संपूर्ण मानव जाती में मूर्त रूपते रही है। धार्णा, ध्यान एवं समाधी तक विक्सित हो रहे है। संत्स्रे सिया का उद्देश भारतिय आध्यात्म विज्ञान को विश्व के भौतिक विज्ञान के साथ जोड़ते हुए। सिध्धयोगी क्रियात्मक विधी द्वारा संपूर्ण मानवता का दिव्वय रुपा अंतरण करना है। सद्गुरुदेव श्री रामलाल जी सियाक का जन्म पलाना गाउं में हुआ। जो की विकानेर से तकरीबन 25 किलोमीटर दूरी परिस्थित है। मात्र तीन वर्ष की अवस्था में गुरुदेव के पिताजी का स्वर्गवास हो गया। और माता ने कड़ी मेहनत मजदूरी करके उनका पालन पोशन किया। गुरुदेव का बच्पन अना थाले में बीता और वहां उन्होंने अपनी शिक्षा पूर्ण करने के पश्चाहत उत्तर रेलवे में कलर्क के पद पर कारे करना आरंभ किया। प्रारंभिक जीवनकाल में गुरुदेव को आध्यात्म में कोई विशेश रूची नहीं थी। सन 1967 में अचानक परिस्थितियां विप्रीथ हो गई। तब उन्होंने सन 1968 की शरद रितु में शुरू होने वाली नवरात्रा से गायत्री मंत्र के जाप के साथ यग्य करना आरंभ किया। सवा लाख मंत्रों की आहूती तक गुरुदेव की एक निष्ट एकागरता बनी रही। एक जन्वरी 1979 की प्रातहकाल ब्रह्म मूरत में गुरुदेव को गायत्री मंत्र की सिध्धी हो गई। और उनका पूरा शरीर दिव्य प्रकाश में हो गया। इस अराधना के बाद गुरुदेव का जीवन पूर्न तह सात्विक हो गया। स्वामी विवेकानन जी को पढ़ने के पश्चात गुरुदेव को गुरुधरन करने की प्रेड़ना मिली। क्योंकि स्वामी जी ने कहा है कि बिना सद्गुरु के आध्यात्म मार्ग में सफलता मिलना संभव नहीं है। सद्गुरु की तलाश में गुरुदेव देव योग से बाबाश्री गंगाई नाथ जी योगी के संपर्क में आये। बाबा श्री गंगाई नाथ जी योगी एक आईपन्थी नाथ थे एवं इनका बच्पन सिर्मा गाउं में वीदा और आध्यात्न की तलाश में गुरु को खोचते हुए काजलवास्चा पहुचे जहां उनके गुरु श्री भाव नाथ जी काजलवास में तपस्या किया करते थे काजलवास आदिकाल से ही नाथों की तपोस्थली रहा है यहां पर ग्यार है नाथों की जीवित समाधिया है काजलवास में अंतिम जीवित समाधी श्री भाव नाथ जी की है जिन्होंने बाबा श्री गंगाई नाथ जी को गुरु पद सौपा और जामसर में तपस्या करने का आदेश दिया और यहां बाबा श्री गंगाई नाथ जी ने कठोर तपस्या की जब गुरुदेव श्री रामलाल जी सियाग सन 1983 के मध्धे में दूसरी बार चाम सर गए तब बाबा श्री गंगाई नाथ जी ने गुरुदेव सियाग पर अहेतु की कुपा कर गुरुपद उन्हें सौब दिया और आगे के कारे और साधना करने का आदेश दिया 31 दिसंबर 1983 को प्रात है पाँच बच कर 22 मिनट पर बाबा श्री गंगाई नाथ जी योगी ब्रमलीन हो गए उनकी समाधी उनकी तपोस्थली के नस्दीक ही स्थित है सन 1984 में गुरुदेव के जीवन में बदला आवाने लगा और इसी वर्ष उन्हें श्री कृष्ण की अर्थात सगुन साकार की सिध्धी हो गई सन 1986 में गुरुदेव बाबा श्री गंगाई नाथ जी की समाधी पर गए वहां उन्हें आदेश मिला कि मैंने जो प्रसाद तुम्हें दिया है उसे मानव कल्यान के लिए संपून विश्व में बाटो उसके पश्चाद गुरुदेव ने रेलवे सेवा से स्वैच्छिक निव्रत्ति लेली और उसके पश्चाद से इस माहा प्रसाद को मानव मात्र में बाट रहे हैं तब से आज तक गुरुदेव लाखो लोगों को दिव्वे मंत्र से चेतन कर चुके हैं एवं हजारों लोग वभिन्न प्रकार के नशों और रोगों से मुक्त होकर सुखद जीवन व्यतीत करते हुए आध्यात्मिक पद पर अग्रसर हो रहे हैं सिद्ध योग नाथ मत्र के योगियों की देन है इसमें सभी प्रकार के योग सम्मिलित हैं इसलिए इसे पूर्ण योग या महा योग भी कहते हैं इस सम्मंध में महा योगी गोरकनाथ जी ने कहा है भारतिय योग वेद रुपी कल्पतरू का अमर्फल है इसमें साधक के त्रविध ताप आधि दैहिक आधि भौतिक आधि दैविक नश्ट हो जाते हैं तथा साधक जीवन मुक्त हो जाता है महाशी अर्विंद ने इसे पार्थिव अमरत्व की संग्यादी है जाता है